सिर्फ वोट लेने का टाइम में अभी MLC चुनाव है, बीजेपी के MLC है यहाँ से, मैं उससे भी अनुरोध करता हूँ कि सिर्फ आप वोट ना लें, इस, इस किशनगंज के लिए कुछ करें। आप बार बार MLC तो बन जाते हैं, फिर उसके बाद आप अगर चाहें, आपकी केंद्र में सरकार है, आप सांसद है, यहाँ MLC है, आपके सांसद भी बहुत हैं कि हमारे जो जितने भी पार्टी है सीमांचल में, अगर सभी पार्टी के नेता और विधायक अगर सांसद एक आ जाए तो एक महीना का बीस दिन में एम बन जाएगा। ये मैं दावे के साथ कह सकता हूँ। मैं सिर्फ सभी नेता से अपील करता हूँ कि जनता के लिए आप ज़मीनी काम करिए। वो जमाना गया कि जब वादा करके चलेगा, अभी सोशल मीडिया का ज़माना है, अब आप आपका वो नेतागिरी नहीं चलेगा, चाहे कोई एम पी एम एल ए रहे।
अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, आदाब। मैं हूं निहाल अख्तर पयामी और आप देखना शुरू कर चुके हैं आपका अपना चैनल, आपका प्यारा चैनल Gaon Mohalla। पहले सच्चर कमेटी की रिपोर्ट, उसके बाद नीति आयोग, दोनों ने यह स्पष्ट कर दिया कि सीमांचल का किशनगंज सबसे ज़्यादा गरीब है, सबसे ज़्यादा पिछड़ा है। और हमारे पिछड़ेपन की एक बहुत बड़ी वजह यह भी है कि यहाँ पर AMU सेंटर किशनगंज इस्टेब्लिश होना था, लेकिन बहुत सारे वजूहात हैं जिसकी वजह से स्टेबल नहीं हो सका। लेकिन पिछले कुछ दिनों से लगातार सोशल मीडिया के युवाओं के ज़रिए कोशिशें जारी है, लगातार ये पहल की जा रही है कि फ़ंड रिलीज़ किया जाना चाहिए और जो टेक्निकल इश्यूज़ हैं, टेक्निकल मुद्दे हैं, उसे भी ख़त्म किया जाना चाहिए। जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर कुछ लोग हैं जो कहीं ना कहीं अनशन पर बैठे हैं। आप देख सकते हैं यहाँ लिखा है, पढ़ेगा सीमांचल बढ़ेगा सीमांचल, AMU release fund. अनशन पर बैठे हैं और बैठने वाले शख्स का नाम है शंभु यादव। आइए सीधे शंभु यादव जी से बात करने की कोशिश करते हैं, उनसे समझने की कोशिश करते हैं कि उनका ये अनशन कितने दिनों का है और किन मुद्दों को लेकर यहाँ पर ये बैठे हैं।
देखिए, मेरा नाम शंभु यादव हुआ। इस अनशन का उद्देश्य ये है कि सीमांचल को हम लोग दिल्ली और पटना जैसा बनाना चाहते हैं, जो कि जायज़ है, जायज़ भी है और मुमकिन भी है। लेकिन कमियां हम युवाओं, हम जनता की कमी है कि हमारे जो जितने भी पार्टी है सीमांचल में, अगर सभी पार्टी के नेता और विधायक अगर सांसद एक आ जाए तो एक महीना का बीस दिन में एम बन जाएगा। ये मैं दावे के साथ कह सकता हूँ कि अगर सभी पार्टी के लोग एक मंच पे आ जाए तो एम के बनना एकदम तय है। मेरा उद्देश्य यही है, मैं सारे सीमांचल के लोगों से, सिर्फ किशनगंज नहीं, सीमांचल के लोगों से अपील करना चाहता हूँ कि ये खास करके ये AMU कैंपस जो आप देख रहे हैं, इसके लिए अगर आप लोग आगे आते हैं तो ये ज़िंदगी भर आपके पोता परपोता का मतलब कि ये मतलब फ़ायदा होगा इससे। जैसे जी।
शंभू जी, एक सीधा सवाल है आपसे हमारा। आ, आपने जो अनशन दिया है दरअसल ये फंड के रिलीज़ को लेकर के दिया है, लेकिन सोशल मीडिया में जो जानकार हैं वो ये कहते हैं कि टेक्निकली जब तक एनजीटी नहीं हटेगा, उसका समाधान नहीं किया जाएगा, तो शायद रिलीज़ करना संभव नहीं है।
जी। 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 जी।
इसको लेकर क्या नज़रिया है?
देखिए, मेरा नज़र यही है कि वो भी तो सरकार करेगी, जो भी मसला है इस मुद्दे पे तो सरकार के हाथ में है ना।
हम्म। आपको पता
मेरा एक ही अनशन का बैठने का कारण है कि इसमें जो भी मामला है सरकार उसको देखे और जनता को उससे कोई मतलब नहीं है, उससे सरकार इसको देखे और इसको AMU के लिए हम लोग अनशन में बैठे हुए हैं।
आप AMU के लिए बैठे हुए हैं और कब तक ये आपका अनशन रहेगा?
जी, ये अनिश्चितकालीन है।
हम्म।
हम लोग का मकसद है कि जो भी मामला है वो सरकार की दायित्व बनती है कि उस पर ध्यान दे। सिर्फ वोट लेने का टाइम में अभी MLC चुनाव है, बीजेपी के MLC है यहाँ से, मैं उससे भी अनुरोध करता हूँ कि सिर्फ आप वोट ना लें, इस, इस किशनगंज के लिए कुछ करें।
हम्म।
आप बार बार MLC तो बन जाते हैं, फिर उसके बाद आप अगर चाहें आपकी केंद्र में सरकार है, आप सांसद है, यहाँ MLC है, आपके सांसद भी बहुत हैं इंडिया में, अगर चाहें तो आप।
जी। हम्म। हम्म। शंभू जी, मेरा एक सवाल है, प्लीज़ don't take otherwise, इसको दूसरे नज़रिए से नहीं देखिएगा, क्योंकि आप एक समाज सेवी के साथ साथ आप कांग्रेस के एक मीडिया सेल के प्रभारी भी हैं, जहाँ तक मैं जानता हूँ।
जी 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 जी।
तो जब एक कांग्रेस के ज़िम्मेदार के तौर पर आप यहाँ बैठते हैं तो जाहिर है जो दूसरे पार्टी के लोग हैं, हो सकता है कि वो यहाँ आने से कतराएंगे।
जी जी।
इसको कैसे आप क्लेरिफाई कीजिएगा?
देखिए, मैं आपको ये स्पष्ट करता हूँ, मैं बात भी किया हूँ, मैं मास्टर मुजाहिद साहब से भी।
जी। नहीं, हम चाहते हैं कि आप Gaon Mohalla के ज़रिए अपना पैगाम पहुँचाइए।
देखिए, मेरा सभी किशनगंज के चारों जो विधायक हैं, सभी पार्टी के विधायक से मेरा अपील है कि सभी को एक मंच पे आना होगा।
जी।
ये भुला देना होगा कि पार्टी अलग चीज़ है, जनता के लिए, सिर्फ जनता के लिए वोट लेने से नहीं होगा कि मैं इलेक्शन जीतने के बाद ये कर दूंगा, चाहे वो कोई पार्टी का रहे, चाहे मेरे कांग्रेस का रहे या किसी का रहे। मैं सिर्फ सभी नेता से अपील करता हूँ कि जनता के लिए आप ज़मीनी काम करिए। वो ज़माना गया कि जब वादा करके चलेगा, अभी सोशल मीडिया का ज़माना है, अब आप आपका वो नेतागिरी नहीं चलेगा, चाहे कोई M P M L A रहे। मैं सभी M P M L A को ये हिदायत देता हूँ कि आप लोग एक मंच पे आके अगर करेंगे तो पब्लिक आपको ज़रूर चुनेगी, नहीं तो फिर पब्लिक का भविष्य का सवाल है, इस पर खिलवाड़ ना करें।
मैं सर इस अनशन के बारे में ये कहना चाह रहा हूँ कि मामला हमारे युवा साथी हैं शंभु यादव जी, एक समाज सेवी भी हैं। मैं उनके हिम्मत को मुबारकबाद दे रहा हूँ कि ये अनिश्चितकालीन अनशन पर बैठे हुए हैं, जिसको हम लोग भूख हड़ताल बोलते हैं, बिना खाए पिए। और अभी शाम का टाइम है और मैं आपके इस चैनल के माध्यम से किशनगंज के तमाम पार्टी के लोगों से, खासकर युवाओं से ये कहना चाहता हूँ कि जिस तरह से हम लोग किशनगंज में एक तहरीक चली थी, आप लोग भी उसमें शामिल थे और वो हमारे पूर्व के सांसद मरहूम मौलाना असरारुल हक साहब के नेतृत्व में लड़ी गई थी, जिसमें सभी पार्टी के पॉलिटिकल लोग अपने झंडे को आर रख में रख दिए थे, यानी झंडे को किशनगंज के हित के लिए, सीमांचल के गरीब बच्चों के लिए, माइनॉरिटी के लिए, दलितों के लिए अपने झंडे को साइड में रख दिए। फिर रिलीज फंड के लिए हम लोग यही अपील करना चाहते हैं आपके चैनल के माध्यम से, किशनगंज से में ही नहीं, पूरे सीमांचल के तमाम लोगों से, तमाम नौजवानों से, सभी पॉलिटिकल लीडर से कि आप पॉलिटिकल के झंडा को बाद में रख दीजिए, क्योंकि किशनगंज का और सीमांचल का बच्चों के मुस्तकबिल और भविष्य का मामला है। और जब बिहार सरकार, जब हमारे माननीय श्रीमती सोनिया गांधी जी यहाँ पे आके शिलान्यास की थी, उस वक्त ज़मीन रिलीज नहीं हो रहे थे, जिसमें पूरे किशनगंज जिला और बगल में उत्तर दिनाजपुर में के, के कुछ पॉलिटिकल लोग हमारे साथ आए थे। हमारे किशनगंज के डेढ़ लाख से दो लाख लोग बैठे थे, नेशनल हाईवे जाम हुए थे।
और आपका रेलवे को जाम किए थे। उस केस में मैं भी सम्मिलित हूँ, मैं भी उस केस में हूँ। मेरे साथ मेरे साथी मैं मुस्तकीम भाई जी हैं, वो भी उस केस में है। अभी तक हम लोग पर वो केस चल रहा है। लास्ट में कमिश्नर साहब आके ज़मीन यहाँ पर दिए रात बारह बजे। ज़मीन देने के बाद ये जो सेंट्रल गवर्नमेंट है, जो गोंगी और बहरी सरकार है, जो हिटलरवादी सरकार है, वो एमयू को रिलीज फंड इसलिए नहीं कर रहा है सर कि वो चाह रहा है कि यहाँ पर एक तबके के लोग बसे हुए हैं, गरीब और अकलियत के लोग बैठते हैं, माइनॉरिटी के लोग बैठे हुए हैं। इन लोग एजुकेशन पर नहीं आए। यहाँ के बच्चे, यहाँ के स्टूडेंट, छात्र छात्रा IPS, IAS, UPSC, doctor, engineer, professor न बने, इनकी एक मंशा है। इस मंशा से एमयू फंड वो रिलीज नहीं कर रहे हैं, नहीं तो सरकार अभी चाह लेंगे। और उनके साथ जो टेक सरकार हमारा है, जो बिहार के मुखिया है नीतीश कुमार जी, नीतीश कुमार जी को भी इस मुद्दा को उठाना चाहिए कि भाई एमयू में किसी के में फंड क्यों नहीं, हर जगह फंड मिल रहा है, हर यूनिवर्सिटी को फंड मिल रहा है। अगर इतना बड़ा सेंटर है, इस गरीब बच्चे की पढ़ाई का मामला है, यहाँ पर फंड नहीं दिया रहा है।
हम किशनगंज के जितने नौजवान हैं सबसे ये अपील करेंगे कि जैसे शंभू यादव आज एमयू फंड के रिलीज के लिए आज धरने पे बैठे हैं, और से हमारे सभी नौजवानों को एक होकर बारी बारी से धरने पे बैठना पड़ेगा तो धरने पे बैठेंगे। अगर जैसे 2010 में हम लोगों ने एन एच थर्टी वन को जाम करके और ज़मीन मुहैया कराया था एमयू का, अगर फंड रिलीज करने के लिए भी अगर हमको फिर से रोड पे बैठना पड़ेगा तो हम लोग अनिश्चितकालीन के लिए किशनगंज के चक्का को जाम कर देंगे। और हम ये किशनगंज के सभी नेताओं और से अपील करना चाहते हैं कि सभी अपने अपने बैनर, अपने अपने पार्टी के झंडे को एक तरफ करके, ये किशनगंज के मुस्तकबिल का सवाल है, आने वाले भविष्य का सवाल है, तो सभी एकजुट होकर एक मंच पर आएँ।
अनशन पर जो बैठे हैं हमारे शंभू भाई आ, उनका मैं बहुत बहुत तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ। ये एक नौजवान जिन्होंने अपनी इच्छा शक्ति ज़ाहिर की और यहाँ के जो पिछड़ापन है उनको दूर करने के लिए सबसे जो ज़रूरी चीज़ है शिक्षा है और उसी को बढ़ावा देते अनशन पर बैठे हैं। इनके इनके लिए उनको बहुत बहुत धन्यवाद देते हैं और जहाँ तक इनकी ज़रूरी ज़रूरत पड़ेगी हम लोग उसमें मदद करेंगे।